सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS class 10th के अंतर्गत जो Social Science है यानी सामाजिक विज्ञान विषय है, इस विषय के जो इम्पोर्टेंट चैप्टर है जो आपके मेन एग्जाम में आने वाले हैं, है ना, उन चैप्टर्स के हम सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चनों को हम देखेंगे। ठीक है, तो कुछ कुछ क्वेश्चन मैं आपके हर वीडियो में लेके आऊँगी ताकि आपके एग्जाम तक आपके इन क्वेश्चनों की अच्छे से तैयारी हो जाए। तो जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपके चैप्टर से बने हुए रहेंगे, तो उससे ही आपकी एमसीक्यू की भी तैयारी हो जाएगी। तो मैं लघुत्तरात्मक प्रश्न ही लेके आ रही हूँ ताकि आपकी एमसीक्यू की भी साथ के साथ उसमें तैयारी हो जाती है। कोशिश करेंगे कि एमसीक्यू भी लेके आए। तो इस वीडियो के अंतर्गत ही हम शुरू कर रहे हैं, एक तरह से मैराथन क्लास है ये, कि आपके एग्जाम तक आपकी जो है आपका जो सामाजिक विज्ञान जितने भी चैप्टर दे रखे, देखिए NIOS ने आपकी बार बफरिकेशन किया है, उसके अकॉर्डिंग ये जो चैप्टर है आपके, है ना, तो इन चैप्टर्स के जो मैं क्वेश्चन लेके आऊँगी, ठीक है, तो इस वीडियो से पर शुरुआत कर रहे हैं। तो जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये जो चैप्टर है जो आने वाले हैं आपके, है ना, इन चैप्टर्स के सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन हो जाएंगे। तो ये टोटल सोलह चैप्टर हैं। तो जैसे कि आज हम देखेंगे चैप्टर नंबर तीन, चार, पाँच, तो इस तरह से मैं चैप्टर के अकॉर्डिंग ना डाल के मैंने पूरे चैप्टर में ही जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने बना रखे हैं। तो आप उन चैप्टर के क्वेश्चन को पढ़िए, अपने भी लेवल पर आप तैयारी करते रहिए रहिए। तो जैसे कि आपका चैप्टर नंबर तीन है, चार है, पाँच है, जो चैप्टर एग्जाम में आने वाले हैं उनसे मैंने क्वेश्चन आंसर बना लिए हैं। तो आज से शुरुआत करते हैं। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और जो सामाजिक विज्ञान विषय है उसका बफरिकेशन मैंने आपको बता दिया है, हालांकि पहले भी ये विषय मेरा पढ़ाया हुआ है, सारे चैप्टर का सारांश मैंने पढ़ा रखा है, लेकिन सारे चैप्टर आपके नहीं आएंगे। अभी मैं दोबारा दोबारा बता देती हूँ, आपके सिर्फ यही चैप्टर आने वाले हैं जो आपके मेन एग्जाम में आएंगे, यही चैप्टर आएंगे जो मैंने बता दिया है, बफरिकेशन भी किया है। तो वो वीडियो भी देख लेना आप अच्छे से, कौन कौन चैप्टर आपके आने वाले हैं। नोटबुक में आप लिख लीजिएगा, आपके अगर बुक है तो बुक में वो चैप्टर के निशान लगा लीजिएगा, यही चैप्टर को आपको रीड करके जाना है, क्वेश्चन आंसर याद करने, सारे चैप्टर आपको नहीं पढ़ने। ये जो बारह चैप्टर है टीएमए वाले वो आपको नहीं पढ़ने हैं। तो आज हम देखेंगे इन चैप्टर्स के जो ये सोलह चैप्टर है उनमें आ, कुछ बारह तेरह क्वेश्चन हम मोस्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे। तो इस तरह से डेली आपकी वीडियो आती रहेगी, तो वीडियो को आप देखते रहिए। तो देखते हैं क्वेश्चन क्यों। तो NIOS class 10, ठीक है, तो ये social science important question answer. तो अभी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की सीरीज शुरू कर दी है। तो प्रश्न नंबर एक है, फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य लक्ष्य क्या था और इसके क्या परिणाम हुए। तो ये चैप्टर नंबर जो तीन है आपका आधुनिक विश्व फर्स्ट, जो आपके मेन एग्जाम में आएगा वहाँ से क्वेश्चन है, ठीक है। तो फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य लक्ष्य क्या था और उसके क्या परिणाम हुए, तो उत्तर है फ्रांसीसी क्रांति का प्रमुख लक्ष्य समानता, स्वतंत्रता और भाईचारा था। इसके परिणाम स्वरूप फ्रांस में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन हुआ और राष्ट्रवाद की भावना लोकप्रिय हुई। प्रश्न संख्या दो है, फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ग के लोगों के साथ उत्थान और सामाजिक बदलाव लाई? तो उत्तर है, फ्रांसीसी क्रांति ने तीनों वर्गों के लोगों के साथ उत्थान और सामाजिक बदलाव लाया, जैसे कि पादरी या चर्च, पहला स्टेट और किसान और शहरी जनसंख्या। तो ये तीनों वर्गों के जो लोग हैं उन्हीं का उनमें सामाजिक बदलाव और उनमें उत्थान लेकर आए। प्रश्न संख्या तीन है, फ्रांसीसी क्रांति के प्रमुख विचारकों में से कौन कौन थे और उनके किस प्रेरणाधारक विचारों ने यह क्रांति प्रेरित हुई? तो फ्रांसीसी जो क्रांति हुई है फ्रांस के अंदर, तो उनमें जो प्रमुख विचार विचारक थे वो कौन कौन थे? जैसे हमारे भारत में भी कई विचारक हुए हैं, राजनीतिक जो नेता हुए हैं जिन्होंने हमारे देश को आज़ाद करवाने में हमारी मदद की, ठीक है। उस समय जब हमारे देश की आज़ादी के लिए क्रांति हो रही थी, संघर्ष हो रहा था, तो और कुछ प्रेरणा देने वाले भी लोग थे, तो यही यहाँ पर बताना है। तो उत्तर है, फ्रांसीसी क्रांति के प्रमुख विचारकों में वॉल्टेयर, मॉन्टेस्क्यू और रोशियो शामिल थे। उनके विचारों ने जातिवाद, असमानता और सामाजिक विवेक के खिलाफ विरोध किया। तो ये आपको क्वेश्चन के आंसर रटना है, पढ़ना है, याद करना है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। स्टूडेंट कह रहे हैं मैडम सामाजिक के भी क्वेश्चन लेके आओ, तो भाई सामाजिक के क्वेश्चन भी लेके आ गए हैं, ठीक है। प्रश्न संख्या चार है, विश्व इतिहास में खोजों का क्या महत्व रहा है? तो विश्व इतिहास में खोजों का क्या महत्व रहा है? अलग अलग तरह की खोज हुई हमारे विश्व के अंदर, ठीक है। तो इसका उत्तर है, विश्व इतिहास में खोजों का महत्व इसलिए रहा है क्योंकि यह नए भूमियों की खोज, व्यापार मार्गों की खोज और विभिन्न समुद्री मार्गों का खुलना करके खुलना खुलना व्यापार और साम्राज्य विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। तो जो विभिन्न अलग अलग मार्गों की खुला है, अलग अलग मार्ग जो खुले हैं, उसकी वजह से व्यापार और साम्राज्य के विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। प्रश्न संख्या चार है, पाँच है, कौन कौन से उपकरणों ने खोजकर्ताओं को उनकी यात्राओं में मदद की? तो ऐसे कौन कौन से उपकरण थे जिन्होंने अलग अलग देशों की यात्राएं की, खोज की, तो उनमें उन्होंने जो है उनकी यात्रा में मदद की। तो उत्तर है, खोजकर्ताओं को उनकी यात्राओं में मदद के लिए तकनीकी उपकरण जैसे कि कंपास जो हमें दिशा बताता है, वेद यंत्रिकी, खगोलीय सारणी और नक्शे बनाने की कला का उपयोग किया गया, जो जिन्होंने उनकी अलग अलग खोजों की यात्राओं में भी मदद की। प्रश्न संख्या छः है, यूरोपीय धन और शक्ति में किस प्रकार का परिवर्तन हुआ? उत्तर है, यूरोपीय धन और शक्ति में खोजों के परिणाम स्वरूप वृद्धि हुई, जिसने उन्हें अधिक शक्तिशाली और धनी बना दिया। तो यूरोपीय लोगों ने ही ज़्यादा खोजबीन की थी, अलग अलग देशों की उन्होंने खोज की और वहाँ पर उपनिवेशवाद उन्होंने किया, उनको अपने अधीन बनाया, ठीक है। जहाँ भी कमज़ोर लोग दिखे, कमज़ोर देश दिखा, जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हो, सैनिक शक्ति से कमज़ोर हो, उनके ऊपर उन्होंने अपना अधिकार जमा लिया, साम्राज्यवाद का विस्तार किया और फिर उन्होंने क्या किया कि इस तरह से वहाँ के धन को अपने देश में लेके आए, है ना, और फिर वो ज़्यादा शक्तिशाली और धनी हो गया। प्रश्न संख्या सात है, यात्राओं के प्रारंभिक उद्देश्य क्या थे? जो भी यात्राएं हुई, अलग अलग देशों की यात्रा की गई, ठीक है, तो उसके प्रारंभिक उद्देश्य क्या थे? तो उत्तर है, यात्राओं का प्रारंभिक उद्देश्य नए व्यापार मार्गों और साम्राज्य विस्तार की खोज करना था। साथ ही खोजकर्ताओं को नई भूमियों और लोगों के साथ संवाद करने का मौका भी मिलता था। तो यही जो अलग अलग देशों की यात्रा की गई उस समय, तो यही उसका उद्देश्य था।
प्रश्न संख्या आठ है, नए व्यापार मार्गों और उपकरणों के आविष्कार का क्या प्रभाव हुआ? तो नए व्यापारिक जो मार्ग थे और जो उपकरण थे उसके आविष्कार का क्या प्रभाव हुआ? तो उत्तर है, नए व्यापार मार्गों और उपकरणों के आविष्कार से व्यापारिक चौकियाँ बनाई गई, जिससे व्यापारियों को विश्व के विभिन्न भागों में वस्तुओं की आपूर्ति और व्यापार में शामिल होने का माध्यम प्रदान किया। प्रश्न संख्या नौ है, यात्राओं ने औद्योगिक क्रांति में कैसे मदद की? जो औद्योगिक क्रांति हुई है उसमें उन्होंने कैसे मदद की? तो जो औद्योगिक क्रांति हुई तो यात्राओं ने औद्योगिक क्रांति में कैसे मदद की? तो उत्तर है इसका, यात्राओं ने औद्योगिक क्रांति में मदद की जिससे नई मशीनों का विकास हुआ और व्यापारियों को अधिक शक्तिशाली और अमीर बनने में बनाने में मदद मिली। तो देखो, औद्योगिक क्रांति से क्या हुआ, नई नई मशीनों का आविष्कार हुआ, उसका विकास हुआ, ठीक है, जिससे जिससे कि व्यापारियों को अधिक शक्तिशाली बने। भाई मशीनें होगी तो ज़्यादा आविष्कार होगा, ज़्यादा उत्पादन होगा, जिससे कि जो उद्योग है वो ज़्यादा फलेंगे फूलेंगे और वहाँ के जो औद्योगिक क्रांति अच्छी से बनी और लोगों में लोगों में अमीरी आई, ठीक है। प्रश्न संख्या दस है, यात्राओं के दौरान कौन कौन से नए वस्तुओं का व्यापार हुआ? तो यात्राओं के दौरान व्यापारियों ने अनेक नई वस्तु जैसे तंबाकू, गुड़, शतुरमुर्ग, पंख, आलू आदि का व्यापार किया। प्रश्न संख्या ग्यारह है, खोजों ने हेनरी नेविगेट का क्या योगदान था? तो उत्तर है, हेनरी नेविगेट ने खोजों में अपना योगदान देकर व्यापारियों को नए मार्गों का पता लगाने और व्यापार में शामिल होने का माध्यम प्रदान किया। तो हेनरी नेविगेट ने ग्रेटर ने क्या किया था कि व्यापारियों को नए मार्गों का पता लगाया और व्यापार में शामिल होने के लिए उनको एक माध्यम प्रदान कर दिया था। प्रश्न संख्या बारह है, इटली के एकीकरण का महत्व क्या था और इसके लिए क्या कारण थे? तो उत्तर है, इटली के एकीकरण ने विभिन्न छोटे राज्यों को एकीकृत किया और एक समूह में जोड़ा, जिससे देश की एकता और शक्ति में वृद्धि हुई। का, कारण में सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक अनियंत्रित थी। देखो, इसका कारण क्या था कि सामाजिक और आर्थिक और राजनीतिक अनियंत्रितता थी, जो एक एकीकृत देश के गठन को आवश्यक बनाती थी। प्रश्न संख्या तेरह है, पोप का राजनीतिक प्रभुत्व क्या था और इसका क्या प्रभाव था? उत्तर है, पोप का राजनीतिक प्रभुत्व पापल राज्य के रूप में था, जिसने उन्हें इटली के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका खेली। उनका प्रभाव राजनीति और राजनीतिक और धार्मिक मामलों पर हुआ। तो देखो, ये सभी चैप्टर में दे रखे हैं, ये सारे टॉपिक आपके चैप्टर में हैं, तो आप चैप्टर को भी अच्छे से पढ़िए एक बार, ठीक है। प्रश्न संख्या चौदह है, इटली के एकीकरण की प्रक्रिया में गारिबाल्डी और पाइडमोंट सार्डिनिया का क्या योगदान था? तो उत्तर है, गारिबाल्डी ने सिसिली और नेपल्स में विद्रोह का नेतृत्व किया। तो ये जगह का नाम है सिसिली, सिसिली और नेपल्स, है ना, वहाँ विद्रोह का नेतृत्व किया। जबकि पाइडमोंट सार्डिनिया राजा विक्टर एमानुएल ने एकीकरण में सक्रिय भूमिका निभाई। प्रश्न संख्या पंद्रह है, इटली के एकीकरण के परिणाम स्वरूप क्या हुआ और कैसे हुआ? तो इटली का जो एकीकरण हुआ उसका परिणाम स्वरूप क्या हुआ, उसका परिणाम क्या हुआ और वो कैसे हुआ? तो उत्तर है, इटली के एकीकरण के परिणाम स्वरूप अठारह सौ इकहत्तर में समाप्त हुआ। तो, तो इसका एकीकरण कब समाप्त हुआ? अठारह सौ इकहत्तर में, जब पूरे देश को एक समृद्ध और स्वतंत्र इटली के रूप में गठित किया गया। यह प्रक्रिया इटली के अधिकांश क्षेत्र के संघर्ष, विद्रोह और राजनीतिक योजनाओं के माध्यम से हुआ। प्रश्न संख्या सोलह है, जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क किस प्रकार की रणनीति का अनुसरण करते थे? तो उत्तर है, बिस्मार्क ने सेना के आधुनिकीकरण, खून और आयरन की नीति और विद्रोह की प्रोत्साहन के माध्यम से जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया को प्रेरित किया। प्रश्न सत्रह है, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क का क्या योगदान था? तो उत्तर है, बिस्मार्क ने ऑस्ट्रिया के साथ मिलकर डेनमार्क के खिलाफ हाथ मिलाया और फिर ऑस्ट्रिया को पराजित कर उत्तरी जर्मन कान कॉन्फेडरेशन का गठन किया। उन्होंने भी फ्रांस के खिलाफ जंग लड़ी और फ्रांस को हराकर जर्मनी के अधीन किया। प्रश्न अठारह, जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क की राजनीति रणनीति में कैसे विशेषता थी? तो जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क की जो रणनीति थी उसमें क्या विशेषता थी? बिस्मार्क की रणनीति में विशेषता थी उसकी क्षमता के साथ अपने दुश्मनों के साथ समझौता करने की, यानी खुद की क्षमता के साथ दुश्मन जो देश है, दुश्मन है, उसके साथ समझौता करने की, सेना के आधुनिकीकरण की, वो सेना को आधुनिकीकरण करना चाहता था, और राजनीतिक और रणनीतिक चालबाजी, उसके अंदर राजनीतिक और रणनीतिक बहुत ज़्यादा चालबाजी थी। किसमें? बिस्मार्क के अंतर्गत। ये बिस्मार्क एक व्यक्ति का नाम है, ठीक है, जो एकीकरण, जर्मनी के एकीकरण में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई थी। प्रश्न संख्या उन्नीस है, जर्मनी के एकीकरण के परिणाम स्वरूप क्या हुआ? ठीक है, तो उत्तर है, जर्मनी के एकीकरण के परिणाम स्वरूप अठारह सौ इकहत्तर में हुआ जब जर्मनी एक समृद्ध शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में गठित हुआ। इससे जर्मन ने यूरोप में एक में प्रमुख राष्ट्र बना। तो जर्मन जो है यूरोप में एक प्रमुख राष्ट्र बना। प्रश्न बीस है, जर्मन और इतालवी नेताओं द्वारा इस्तेमाल की गई एकीकरण की रणनीति रणनीतियों पर चर्चा कीजिए। तो जर्मन और इतालवी जो नेताएं थे उन्होंने जर्मन के आ, उन्होंने जो दोनों ने ही जर्मनी और इतालवी नेताओं ने जो एकीकरण की रणनीति क्या अपनाई जिससे उनका देश एकीकृत हो गया। उत्तर है, जर्मन और इतालवी नेताओं द्वारा इस्तेमाल की गई एकीकरण की रणनीतियों में कुछ मुख्य अंतर होते हैं, लेकिन दोनों में समानताएं भी थी। क्या समानताएं थी कि राष्ट्रीय एकीकरण का प्रयास, दोनों ने क्या किया, राष्ट्रीय एकीकरण का प्रयास किया। जर्मन नेताओं और बिस्मार्क का प्रमुख लक्ष्य जर्मन को एक सामूहिक रूप में एकीकृत करना था, जबकि इतालवी नेताओं का उद्देश्य इताली को एक संघीय गणराज्य बनाना था। दूसरा है राजनीतिक समझौता। जर्मन के एकीकरण में बिस्मार्क ने दक्षिणी जर्मन राज्यों के साथ समझौते किए, जबकि इटालियन नेताओं ने विभाजित राज्यों के साथ समझौते किए और उन्होंने विदेशी नियंत्रण के खिलाफ संघर्ष किया। तीसरा है राष्ट्रीय शक्ति का प्रयोग। जर्मन नेताओं ने सेना के आधुनिकीकरण का प्रयोग किया और संघर्ष के माध्यम से एकीकरण को प्राप्त किया, जबकि इतालवी नेताओं ने इटालियन नेताओं ने बाहरी शक्तियों के खिलाफ संघर्ष किया और अपने राष्ट्रीय उत्थान के लिए संघर्ष किया।
अगला है राजनीतिक शक्ति या राजनीतिक संधि। जर्मन नेताओं ने दक्षिण जर्मन राज्यों के साथ राजनीतिक संधि की, जबकि इटालियन नेताओं ने विभाजित राज्यों के साथ संधि की। इस तरह जर्मन और इतालवी नेताओं ने अपनी राष्ट्रीय एकीकरण की रणनीतियों को, रणनीतियों में विभिन्नताओं के साथ समानताएं भी दिखाई, जो उन्हें उनके उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए अपने प्रयासों में सफल बनाती है। तो इस तरह से इन्होंने ये कार्य किया है। जर्मन और इतालवी जो नेताओं है उन्होंने अपने देश को एकीकृत करने के लिए इस तरह से उन्होंने कार्य किया और दोनों में इस तरह की समानताएं थी। तो इस तरह से ये प्रश्न थे आज आपके, जो मैंने इस वीडियो में बीस प्रश्न लिए। ज़्यादा प्रश्न लोगे तो वीडियो ज़्यादा बड़ा बन जाएगा। कल जो है अगले वीडियो में बाकी के प्रश्न भी हम लेके आ जाएंगे। तो इन प्रश्नों को बार बार पढ़िए, चैप्टर को रीड कीजिए। चैप्टर को जब रीड करोगे तो ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और जो भी कमेंट है वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।